विश्व की कई देशों में लोकतंत्र इस्थापित हैं लेकिन कई देशों की लोकतंत्रिक व्यवस्था में भिन्नताईं दिखाई देती हैं जैसे हम भारत के बात करें भारत में 18 वर्स या इससे अधिक उम्र के लोग प्रतिनीधियों का चुनाओ करते हैं ये प्रतिनीदी विभिन राजनेतिक दलों के होते हैं जिस राजनेतिक दल को बहुमत प्राप्त होता है वो प्रधान मंत्री का चुनाओ करते हैं प्रधान मंत्री देश की सासन वेवस्था को सुचारू रूप से संचालित करते हैं भारत एक धर्म निरपेक्ष राष्ट है यहां सभी धर्मों को समान समान प्राप्त है हम बात करें अमेरिका के अमेरिका में भी प्रतिनीधियों का चुनाओ किया जाता है और जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उस दल के नेता को राष्टपती के रुप में चुना जाता अगर हम बात करें इसलामिक देशों की जहां लोगतंत्र इस्थापित है तो हम देखते हैं कि वहां की लोगतंत्रिक व्यवस्था में कानून में धर्म का प्रभौ दिखाई देता है इस पार्ट में हम लीबिया और मयम्मार देशों में लोगतंत्र किस प्रकार इस्थापित हुआ और उसे इस्थापित करने के लिए लोगों ने किस प्रकार संघर्ष किया इसकी कहाने को विस्तार से देखेंगे